आगया में दुनिया दारी सारी बाबा छोड़ के दिल्ली का एक नौजवान लड़का 28-30 साल उमर 25-30 अजार रुपे से व्यापार शुरू किया सोचा मैं भी काम्याब हो जाऊंगा मैं भी बड़ा सेड बन जाऊंगा बाबा के दरवार में मैं भी सच धचके जाया करूँगा लेकिन एक इस यार पे भरोसा करके शुरू किया व्यापार एक अपने दोस्तों पे भरोसा करके शुरू किया व्यापार उन दोस्तों ने माल मंगाया उधार में लेकिन किसी ने पेर्मेट नहीं किया उन्होंने भी धुखा दे दिया उसको लगा इन दोस्तों ने भी धुखा दिया है एक उस यार से पूछ के आता हूँ कि मेरे इन यारों ने मुझे धुखा क्यों दिया है आखरी के जेब में 200 रुपे बच गए दिल्ली रेल्वेश्टेशन के बाहर खड़ा था टेक्सी वाले को पूचा कितने पैसे लगेंगे मेरे घर जाने के बोला 200 रुपे और दिल्ली सरिंगस की ट्रेन की टिकट पूची तो 200 रुपे अपने पिताजी को फोन कर दिया बोले पापा जिस तरह माँ को बताने के जुर्थ नहीं होती ना हमें भूख लगी है उसी तरह बाप को बताने के जुर्थ नहीं होती हमें चाहिए क्या उसको पता होता है यह क्यों परिशान है जैसे उसने बोला पिताजी पिता जी समझ गए बच्चा परिशान है बोला हाँ बेटा बोला पिता जी मैं दो दिन के लिए खाटू जा रहा हूँ पिता जी बोले क्या हुआ बोला पापा हारा हुआ महसूस कर रहा हूँ पर मैं हारा नहीं हूँ हारा हुआ महसूस कर रहा हूँ पर मैं हारा नहीं हूँ मेरा साथी खाटू वाला है मैं बे सहारा नहीं हूँ मैं उससे पूछ रा चाहता हूँ कि वो सारी दुनिया को कामयाब करता है मुझे क्यों नहीं किया उसके मेरे यूवा भाईयो अगर आप काम्याब है तो ये बजन उसके लिए गाना जो आपका भाई काम्याब नहीं है कर भला तो हो भला जरूरी नहीं है कि महलों में रहने वाला ही खुशे बाहर जो गोल गप्पे बेच रहा है ना उससे भी अमीर आदमी दुनिया में कोई नहीं है क्यों क्योंकि उसके पास संतुष्टी है पूरे रस्ते भुखा प्यासा रहा किसी से पानी तक नहीं मागा रिंगस पहुँच गया जो नहीं जानते उन्हें बता दूँ जैपुर से 90 किलोमीटर दूर रिंगस जगा पड़ती है और रिंगस से खाटू शाम जी 17 किलोमीटर रिंगस पहुच गया रिंगस में जीप वाले आवाज लगा रहे थे खाटू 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 बैड़ जाओ खाटू शाम जी उसको लगा कोई विवस्ता होगी ले जाते होगी जाके जीप में बैड़ गया बैड़ते ही जीप वाले ने सो रुपे मांगी है पूरे रस्ते प्यासा रहा भूखा रहा किसी से कुछ नहीं मांगा तो अब कैसे उधार कर लेता बाबा को कहने लगा बाबा इतनी परिक्षा भी ठीक नहीं है मैं सब कुछ हार के आया हूँ और मैंने सुना है दुनिया में एक ही दर्वाजा है जहां लिखा है हारे का सहारा हारे का सहारा हारे का सहारा और मैं तेरे लिए ढ़ाई सो फिलो मेटर चलके आगया अब तुझे मेरे लिए सत्रा किलो मेटर चलके आदा पड़ेगा बाबा आ गया मैं दुनिया का लिए सारी बाबा छोड़के लेने आजा रिंगस के उस मोड़ पे लेने आजा ये बाबा लेने आता है आपको क्या लगता है तिन-तिन महीने छे-छे महीने बाद खाटू जाते हो तो वो तेरी से बुलाता है नहीं छे महीने बाद उसका भी दिल लगना बंद हो जाता है वो आगर आपको लेने आ जाता है कि चल खाटू आपको लगता होगा आपको लगता होगा बाबा बुलाता नहीं है बाबा का दिल नहीं लगता आप भक्तों के बिना मेरी बात को याद रखना बाबा को कभी इस बात पर मत कोसना की मुझे तू बुलाता नहीं है जितना दिल आपका रोटा है उससे मिलने के लिए उससे कई ज़्यादा दिल उसका दुखता है आपसे मिलने के लिए आओ बाबा के दर्वार में इस भजन को गा देना सच कहता हूँ काम्याबी आपके पीछे पीछे घुमेगी कि भाई तेरा पता बता मैं तेरे घर पे आना चाहता है आगए आपे दुनिया तारी सारी बाबा छोड़े आगए आपे दुनिया तारी सारी बाबा छोड़े आगए आपे दुनिया तारी सारी बाबा छोड़े ओ लेने आजा खाटू वाले रिंगत के उसी मोड़े लेने आजा खाटू वाले रिंगत के उसी मोड़े हार गया में अब तो बाबा आकर दामन था मिले कहा मुझे किसी शाम भगत दे बाबा का तू नाम ले कहा मुझे किसी शाम भगत दे बाबा ले मुझे याद नहीं आती तेरी याद नहीं आती ना मैं खाटू आता मैं खाटू इसलिए आया है कि मुझे किसी ने गाता निशान चड़ा के आना तो रही बात बन जाएगी मैंने वो हर काम किया जो मुझे किसी ने समझाया लेकिन जिन पर किया भरोसा मैं ले छोड़ गए वो रोड़े मेरे आजा खाटू वाले रिंकस के उस वो रोड़े किस-किस को लेने आएगा बाबा किस-किस को लेने आएगा ये जिना ताली में जाके वो ये खाटू रेश की ये लाइन ये शब्द नहीं है ये चमतकारी शब्द है जो बोलने जा रहा मेरे जीवन में मैंने ये लाइन गाई उसी रात को मेरी कलम ने लिखा जो राम को लाए है हम उनको लाई इस लाइन के बाद इस लाइन को आप भी गाना तीन बाण के कला धारी कला मुझे भी दिखा दे तू जैसे दरिशन सबको देता वैसे मुझे भी खा दे तू जैसे दरिशन सबको देता वैसे मुझे दिखा दे तरवार में हाँ जोड कर बैठ जाए अब मैं खड़ा हूं स्वार तुम्हारे तोनों हाथ जोड़े अब मैं खड़ा हूं स्वार तुम्हारे तोनों साथे सोड़े सब्सक्राइब कि अजय कि अजय कि अजय कि अजय कि मुझे लोग कहते हम इतने वी आईपी है कि बाबा में रिंगस लेकिन सचाई सुनिए वो शबरी अयोध्या नहीं गई थी राम शबरी के पास आये वो खेवत नहीं गया था राम के पास कि आओ मैं तुम्हें पार लगा के आता हूं राम गए थे खेवत के पास और हम भूल गए क्या सुन पे ही दाड़े चले आए वो हर लगाया गले से सुदा मादो वो खेवत सुदा मादो वो हर लगाया गले से सुदा मादो वो खेवत